अध्याय नौ फिर जाते हुए उसने एक मनुष्य को देखा जो जन्म का अंधा था उसके चेलों ने उससे पूछा हे रब्बी किसने पाप किया था कि ये अंधा जन्मा इस मनुष्य ने या उसके माता पिता ने येशो ने उत्तर दिया कि न तो इसने पाप किया था ना इसके माता पिता ने परंतु ये इसलिए हुआ कि परमेश्वर के काम उसमें प्रगठ हों जिसने मुझे भेजा है हमें उसके काम दिन ही दिन में करना अवश्य है वो रात आने वाली है जिसमें कोई काम नहीं कर सकता जब तक मैं जगत में हूँ तब तक जगत की जोती हूँ ये कहकर उसने भूमी पर थूका और उस थूक से मिट्टी सानी और वो मिट्टी उस अंधे की आँखों पर लगा कर उससे कहा जा शिलोह के कुंड में धोले जिसका आर्थ भेजा हुआ है सो उसने जाकर धोया और देखता हुआ लाटाया तब पड़ोसी और जिन्होंने पहले उसे भीक मांगते देखा था कहने लगे क्या ये वो ही नहीं जो बैटा बीक मांगा करता था कितनों ने कहा ये वही है औरों ने कहा नहीं परन्तु उसके समाल है उसने कहा में वही हूँ तब वे उससे पूछने लगे तेरे आँखे कैसे खुल गई उसने उत्तर दिया कि ये शु नामा के एक व्यक्ती ने मिट्टी सानी और मेरी आँखों पर लगा कर मिट्से कहा शिलो में जाकर धोले मैं गया और धोकर देखने लगा उन्होंने उससे पूछा वो कहा है उसने कहा मैं नहीं जानता लोग उसे जो पहले अंधा था फरीसियों के पास ले गए जिस दिन ये शु ने मिट्टी सान कर उसकी आँखें खोली थी वो सब्त का दिन था फिर फरीसियों ने भी उससे पूछा तेरी आँखें किस रिती से खुल गई उसने उनसे कहा उसने मेरी आँखों पर मिट्टी लगाई फिर मैंने धोलिया और अब देखता हूँ इस पर कई फरीसी कहने लगे वो मनुष्य परमेश्र की योड से नहीं क्योंकि वो सबत का दिन नहीं मानता और उने कहा पापी मनुष्य कैसे ऐसे चिन दिखा सकता है सो उनमें फूट पड़ी उन्होंने उस अंधे से फिर कहा उसने जो तेरी आँखे खोली तू उसके विशे में क्या कहता है? उसने कहा वो भविश्य दवकता है परंतु यहूदियों को विश्वास ना हुआ कि ये अंधा था और अब देखता है जब तक उन्होंने उसके माता पिता को जिसकी आँखें खुल गई थी बुला कर उनसे ना पूचा क्या ये तुम्हारा पुत्र है? जिसे तुम कहते हो कि अंधा जन्मा था अब वो क्यों कर देखता है? उसके माता पिता ने उत्तर दिया हम तो जानते हैं कि ये हमारा पुत्र है और अंधा जन्मा था प्रंतु हम नहीं जानते हैं कि अब क्यों कर देखता है और ना ये जानते हैं कि किसने उसकी आँखे खोली वो सयाना है उसी से पूछ लो वो अपने विशे में आप कह देगा ये बाते उसके माता पिता ने इसलिए कहीं, कि वे यहुदियों से डरते थे यहुदी एका कर चुके थे कि यदि कोई कहें कि वो मसी है, तो आराधनालय से निकाला जाए इसी कारण उसके माता पिता ने कहा के वो सयाना है उसी से पूछलो तब उन्होंने उस मनुष्य को जो अंधा था दूसरी बार बुला कर उससे कहा परमेश्वर की स्तुती कर, हम तो जानते हैं कि वो मनुष्य पापी है उसने उत्तर दिया मैं नहीं जानता कि वह पापी है या नहीं मैं एक बाब जानता हूँ कि मैं अंधा था और अब देखता हूँ उन्होंने उससे फिर कहा कि उसने तेरे साथ क्या किया और किस तरह तेरी आखें खोली उसने उनसे कहा मैं तो तुमसे कह चुका और तुमने ना सुना अब दूसरी बार क्यों सुनना चाहते हो जानते हैं कि परमेश्वर ने मूसा से बाते की, परंतो इस मनुष्य को नहीं जानते की कहा का है। उसने उनको उत्तर दिया। जानते हैं कि किसी ने भी जन्म के अंधे की आखे खोली हो। यदि यह परमेश्वर की और से ना होता, तो कुछ भी नहीं कर सकता। विश्वास करता है। उसने उत्तर दिया कि ए प्रभू, वह कौन है कि उस पर विश्वास करूँ। येश्व ने उससे कहा। तुने उसे देखा भी है और जो तेरे साथ बाते कर रहा है, वही है। उसने कहा। हे प्रभू, मैं विश्वास करता हूँ। और उसे दंडवत किया, तब येश्व ने कहा। मैं इस जगत में न्याय के लिए आया हूँ। कि जो नहीं देखते, वे देखें। और जो देखते हैं, वे अंधे हो जाएं। जो फरीसी उसके साथ थे, उन्होंने ये बाते सुनकर उससे कहा। क्या, हम भी अंधे हैं। इश्व ने उनसे कहा। यदि तुम अंधे होते, तो पापी न ठहरते, पर अब कहते हो कि तुम देखते हो, इसलिए तुम्हारा पाप बना रहता है।